अच्छा सुनो सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बचा देना तके जब ना उनलाइन आउं तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बचे हमें ये सुनिशित करना होगा कि आतंग बादियों को समर्थन और सहायता देने वाले देशों को भी दोशी ठहराए जाए और इस समास्या का संगठित तरीके से मुकाबला किया जाए सबसे पहले मैं ब्रिक्स के सफल से इंचालन के लिए राश्पति पूतीन को बधाई देता हूँ आपके गाइडन्स और इनिशेटिव की वज़े से वैस्ट्विक महमारी के समय में भी ब्रिक्स अपनी गती को बरकरार रख पाया है अपनी बात आगे रखने से पहले मैं प्रस्रिजन रामा फोसा को जन्म दिवन्ष की शुबकामनाय देता हूँ एक्सलेंसीज इस साल के समीट का थीम ब्रिक्स पार्टनर्शिप फ्र ग्लोबल स्टेबिलिटी शैर्ड सिकुरिटी एंड इनिवेटिव ग्रोथ प्रासंगिक तो है ही किन्तु दूर दर्शी भी है विश्व में महत्वपूर्ट जीयो स्ट्राटेजिक बडलाव आ रहे हैं जिनका प्रभा स्टेबिलिटी शीकुरिटी और ग्रोथ पर पढ़ना और पढ़ता रहेगा और इन तीनों क्षेत्रों में ब्रिक्स की भूमी का एहम होगी एक्सलेंसीज इस वर्ष दूसरे विश्वयुद्ध की पचतरवी वर्षगांट पर हम वीर गति पाये साइनिकों को सरधांजली देते हैं भारत से भी 2.5 मिलियन से अधिक भीर इस युद्ध में यूरोप, आफ्रिका और साउथ इस एशिया जैसे कई फ्रंट्स पर सक्रिय थे इस वर्ष उनाइटेड नेशन्स की स्थापना की पचतरवी वर्षगांट भी है यूरोट के एक संस्थापक सदस्य के रूप में भारत मल्टी लेटरिलिजम का द्रड़ समर्थक रहा है भारतिय संस्कृति में भी पूरे विश्व को एक परिवार की तरह माना गया है अता हमारे लिए यूरोट जैसी संस्था का समर्थन स्वाभाविक था UN के मुल्यों के प्रती हमारा commitment अडिग रहा है Peacekeeping Operations में सबसे अधीक वीर सैनीक भारत नहीं खोये है किन्तु आज Multilateral System एक संकट के दौर से गुजर रहा है Global Governance के समस्तानों की Credibility और Effectiveness दोनों पर ही सवाल उठ रहे हैं इसका प्रमुक कारण यह है कि इनमें समय के साथ उचीत बडलाव नहीं आया यह अभी भी 35 साल पुराने विश्व की मानसिक्ता और वास्विक्ता पर आधारित है भारत का मानना है कि UN Security Council में Reforms बहुत ही अनिवार्य है इस विशे पर हमें अपने Brics Partners के समर्धन की अपेक्षा है UN के अतिरिक्त कई अन्य अंतराष्टे संस्ताय भी वर्तबान वास्त्रिक्ताओं के अनुसार काम नहीं कर रहे है WTO, IMF, WHO जैसे institutions में भी सुधार होना चाहिए Excellencies, आतंगवाद आज विश्व के सामने सबसे बड़ी समस्या है हमें ये सुनिशित करना होगा कि आतंगवादियों को समर्थन और सहायता देने वाले देशों को भी दोशी ठहराए जाए और इस समस्या का संगठित तरीके से मुकाबला किया जाए हमें खुशी है कि रूश की अध्रिक्सा के दोरां ब्रिक्स काउंटर टर्रिजम स्ट्रेजी को अंतीम दूप रूप दे दिया गया है यह एक महत्वपूर उपलब्दी है और भारत इस कारे को अपनी अध्रिक्सा के दोरां और आगे बढ़ाएगा एक्सलेंसी कोवीड के बात की वैस्वी की रिकवरी में ब्रिक्स एकोनोमिक की एहम भूमिका होगी हमारे बीच विश्वकी 42% 42% से अधिक आबादी बस्ती है और हमारे देश ग्लोबल एकोनोमिके मुख्य एंजिन जोंसे है ब्रिक्स देशों के बीच आपसी व्यापार बढ़ाने का बहुत स्कोब है हमारे आपसी संस्ताएं और सिस्टिम्स जैसे ब्रिक्स, इंटर बैंक कोपरेशन मेकानिजम, न्यू डेवलोप्मेंट बैंक, कंटिजेंट रिजर्व एर्रेजमेंट और कस्टम्स कोपरेशन आदी भी बैस्वीक रिकवरी में हमारे योगदान को इफेक्टिव बना सकते हैं भारत में हमने आत्म निर्भर भारत अभ्यान के तहट एक व्यापक रिफार्म प्रोसेश शुरू किया है यह कैम्पेंग इस विशेपर आधारित है कि एक सेल्फ रिलाइंट और रेजिलियन भारत पोस्ट कोवीड अर्थेववस्ता के लिए फोर्स मल्टिप्रायर हो सकता है और ग्लोबल वेल्यू चेंज में एक मजबूत योगदान दे सकता है इसका उदारण हमने कोवीड के दोरान भी रेखा जब भारतिय फार्मा उद्योग के छमता के कारण हम 150 से अधिक देशों को आवशक दवाईयां भेज पाएं जैसा मैंने पहली भी कहा है हमारी वेक्सिन उत्वादन और डिलिवरिक शमता भी इस तरह मानवता के हीत में काम आएगी भारत और दक्षिन अफरिकाने हैं कोविड नाइटीन वेक्सिन उपचार तता जाच समन्ती इंटलेक्ट्वली प्रोपर्टी एग्रिमेंट्स में छूट दये जाने का प्रस्ताव रखा है हमें आशा है कि ब्रिक्स के अन्य देश भी इसका समर्थन करेंगे अपनी ब्रिक्स अध्रिक्सता के दोरान भारत डिजिटल हेल्थ और ट्रिडिशनल मेडिसिन में ब्रिक्स सहयोग बढ़ाने पर कारे करेगा इस मुश्किल वर्ष में भी रुशी अध्रिक्सता में पीपल टू पीपल रिस्तों को बढ़ाने के लिए कई इनिशेटिव लिए गए जैसे की ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल और युवा वेग्यानिकों और युवा राजनरिकों की बैठक हैं इसके लिए मेराश्प्रति पुतीन का हार्दिक अभिनदन करता हूँ एक्सलेंसीच 2021 में ब्रिक्स के 15 वर्ष पूरे हो जाएंगे पिछले सालों में हमारे बीच लिए गए विबिन निर्णों का मुल्यांकन करने के लिए हमारे शेर्पा एक रिपोर्ट बना सकते हैं